राधे कृष्णा। आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड के हिंदी के सिलेबस में अभी जो नया चेंजेस आया है उसके अंदर कफन कहानी आती है, जो कि अभी नई ऐड की गई है। उसी कफन कहानी को हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं। लेकिन उससे पहले मैं आपको कुछ बता देना चाहती हूँ कि मेरे इस चैनल पे हिंदी साहित्य का इतिहास, काव्यशास्त्र, आपके स्नातकोत्तर स्तर के जितने भी सिद्धांत हैं वो सभी करा दिए गए हैं और उनकी जो भी जो भी नोट्स है वो सारा मैंने टेलीग्राम चैनल पर पोस्ट किया है। आप वहाँ से निःशुल्क प्राप्त कर सकते हैं, प्रिंट आउट निकाल सकते हैं या फिर लिख सकते हैं। मैं Kavita Totla, lecturer in Hindi, government of Rajasthan. मेरे यूट्यूब चैनल पर हिंदी के सभी विद्यार्थियों का बहुत बहुत स्वागत है। आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड में अभी जो नया परिवर्तन आया है आपके पाठ्यक्रम में, वो सारा का सारा, सारा आपको मेरे चैनल के माध्यम से करवा दिया जाएगा। साथ ही उसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल से मिल जाएगी। यदि आप नए पाठ्यक्रम की बुक लेके आ गए हैं तो भी बहुत अच्छी बात है, नहीं लाए हैं तो मैं यहाँ पर जो पढ़ाऊँगी वो आपको टेलीग्राम चैनल पर सेंड कर दूँगी। वहाँ से जाकर आप या तो पढ़ लीजिए या फिर प्रिंट आउट निकलवा लीजिए, जैसा भी आप चाहें कर सकते हैं। कफन कहानी हमारी आज हम पढ़ेंगे। उससे पहले जो आपके नए पाठ्यक्रम में टॉपिक है, जैसे हिंदी भाषा का उद्भव विकास, उसकी बोलियां, देवनागरी लिपि, ये मैं करवा चुकी हूँ। और कहानियों की श्रृंखला में पुरस्कार कहानी मेरे इसी यूट्यूब चैनल पे करवा दी गई है और उसकी पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पर भेज दी गई है। अब आज दूसरी है कहानी हमारी कफन, जो कि प्रेमचंद की कहानी है, जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है। तो हम पढ़ेंगे प्रेमचंद की कफन कहानी, जो कि प्रेमचंद की कहानियों में बहुत ही फेमस कहानी रही है। तो कफन कहानी हम शुरू करते हैं। उससे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और पहली बार अगर मेरे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, नहीं तो आपको पता भी नहीं चलेगा मेरी वीडियो आके और चली जाएगी। क्योंकि हम खाली सब्सक्राइब कर लेते हैं उससे कुछ नहीं होता है। अगर हमें टाइम टू टाइम जो भी वीडियो आ रही है उसका पता चलता रहे तो उसके लिए आपको बेल आइकन को प्रेस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और हाँ, टेलीग्राम चैनल का नाम बता देती हूँ, हिंदी के रंग कविता तोतला के संग। या तो आप हिंदी में इसे टाइप करिए, जुड़ जाइए, और या फिर इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मैं मेरे चैनल का लिंक दे दूँगी, वहाँ से आप जाकर और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। अब देखिए, कफन प्रेमचंद की कहानी है। झोपड़े के द्वार पर बाप और बेटा दोनों एक बुझे हुए अलाव के सामने चुपचाप बैठे हुए हैं। मैं सिर्फ यहाँ पर आपको कहानी ही नहीं पढ़ाऊंगी, आरपीएससी के प्रश्न पूछने का तरीका क्या है, किस प्रकार से वो आपसे प्रश्न पूछ सकती है, ये सारे पैटर्न बताती हूँ। वैसे मैं पुरस्कार कहानी में ये सब चीज़ें आपको बता चुकी हूँ। मैंने वहाँ पर सात से आठ प्रश्न बनाकर भी आपको बताए हैं। यदि आपने नहीं देखी है तो पहले आप वहाँ जाकर पुरस्कार कहानी देखिए, तो आपको समझ में आ जाएगा कि आरपीएससी प्रश्न कैसे पूछती है। क्योंकि 2020 की जो वैकेंसी थी स्कूल व्याख्याता की, उसी को फाइट करके मैंने अपनी एक व्याख्याता की सीट ली है। प्रश्न पूछने का तरीका आरपीएससी का पूरा बदल गया है, अब बहुत ही अलग तरीका हो गया है। तो क्या तरीका है वही मैंने बताया है, इसीलिए मेरा वीडियो लंबा भी रहता है। तो यदि आप शांति से बैठ के सुनना चाहते हैं तो अच्छी बात है, नहीं तो आप स्किप करके भी जा सकते हैं, क्योंकि खाली पढ़ाना ही नहीं है, जहाँ जहाँ से प्रश्न बन सकते हैं वो चीज़ भी मैं बताती हूँ। <clears throat> तो हम पढ़ रहे थे कि झोपड़े के द्वार पर बाप और बेटा दोनों एक बुझे हुए अलाव के सामने चुपचाप बैठे हुए थे। यानी बुझे हुए अलाव के सामने कौन कौन बैठा था? बाप और बेटा। अंदर बेटे की जवान बीवी बुधिया प्रसव वेदना से पछाड़ खा रही थी। रह रहकर उसके मुंह से ऐसी दिल हिला देने वाली आवाज़ निकलती थी कि दोनों कलेजा थाम लेते थे। जाड़ों की रात थी, प्रकृति सन्नाटे में डूबी हुई थी, सारा गांव अंधकार में लय हो गया था। अब घीसू ने कहा, मालूम होता है बचेगी नहीं, सारा दिन दौड़ते ही गया, जा देख तो आ। अब देखो आपको प्रश्न कैसे पूछेगी आरपीएससी, वो तरीका वैसे मैं पुरस्कार कहानी में बता चुकी हूँ, लेकिन फिर भी यहाँ बताऊंगी। प्रश्न आएगा सीधा सा इन्वर्टेड कोमा जैसा कि यहाँ लगा हुआ है, मालूम होता है बचेगी नहीं, यह किसने कहा? घीसू ने कहा। इतना सा ही पूछेगा वो, बस ये किसने कहा, ठीक है, ये इतना सा प्रश्न और बस आपको ये पता। अगर आपने ढंग से कहानी पढ़ी है, एक एक लाइन याद है, तो फिर आप आराम से निकाल देंगे। यानी आपको आगे पीछे ऊपर नीचे हर तरह से कहानी की टांग पकड़ के टांग खींच के पढ़ना है। सारा दिन दौड़ते ही गया, जा देख तो आ, ये किसने कहा? ये घीसू के पिता ने कहा था। माधव चिढ़कर बोला, मरना ही है तो जल्दी मर क्यों नहीं जाती, देख कर क्या करूं। ये लाइन सॉरी पूरी इसी ने बोली, घीसू ने। अब ये माधव कह रहा है कि मरना ही है तो मर क्यों नहीं जाती, देख कर क्या करूं। घीसू ने तो क्या बोला, मालूम होता है बचेगी नहीं, सारा दिन दौड़ते ही गया, जा देख तो आ। यानी बाप कह रहा है बेटे से, बेटे ने बोला मरना ही है तो मर क्यों नहीं जाती, देख कर क्या करूं। तू बड़ा बेदर्द है बे, साल भर जिसके साथ सुख चैन से रहा उसी के साथ इतनी बेवफाई, तो मुझसे तो उसका तड़पना और हाथ पांव पटकना नहीं देखा जाता। चमारों का कुनबा था, सारे गांव में बदनाम। अब ये पता होना चाहिए कि यह जो कुनबा था ये किसका था, लिख लेना आप, चमारों का कुनबा था। घीसू एक दिन काम करता तो तीन दिन आराम करता, और माधव इतना कामचोर था कि आध घंटे यानी कि आधा घंटा काम करता तो घंटे भर तक चिलम पीता। इसीलिए उन्हें कहीं मजदूरी नहीं मिलती थी। घर में मुट्ठी भर भी अनाज मौजूद हो उनके लिए काम करने की कसम थी। यानी भले घर में खाने को ही मत हो, लेकिन फिर भी काम तो वो वैसे ही करेंगे कि एक दिन करेंगे और तीन दिन आराम करेंगे, आधा घंटा काम करेंगे, एक घंटा चिलम पियेंगे।
जब दो चार फाके हो जाते, घीसू पेड़ पर चढ़कर लकड़ियाँ तोड़ लाता और माधव बाजार में बेच आता। जब तक वे पैसे रहते, दोनों इधर उधर मारे मारे फिरते। और जब फाके की नौबत आ जाती, फाके का मतलब खाने की नौबत आ जाती, तो फिर लकड़ियाँ तोड़ते या मजदूरी तलाश करते। यानी जब तक वापस भोजन की व्यवस्था नहीं करनी हो तब तक वे क्या करेंगे, काम नहीं करेंगे। गांव में काम की कमी नहीं थी, किसानों का गांव था, मेहनती आदमी के लिए पचास काम थे, मगर इन दोनों को लोग उसी वक्त बुलाते जब दो आदमियों से एक का काम पाकर भी संतोष कर लेने के सिवा और कोई चारा न होता, क्योंकि ये काम चोर थे। विचित्र जीवन था इनका। घर में मिट्टी के दो चार बर्तनों के सिवा कोई संपत्ति नहीं। फटे चिथड़ों से अपनी नग्नता को ढके हुए जिए जाते, संसार की चिंताओं से मुक्त, कर्ज से लदे हुए थे। गालियां भी खाते, मार भी खाते, मगर कोई भी गम नहीं। दीन इतने कि वसूली की आशा न रहने पर भी लोग इन्हें कुछ न कुछ कर्ज दे देते थे। पता था लोगों को कि ये वापस लौटा तो नहीं पाएंगे, लेकिन फिर भी लोग इन्हें कर्जा दे देते थे। मटर आलू की फसल में दूसरों के खेतों से मटर या आलू उखाड़ लाते, भून बांध कर खा लेते, दस पाँच ऊस उखाड़ लाते और रात को चूसते थे, है ना, गन्ना जिसे हम कहते हैं। घीसू ने आकाश वृत्ति से साठ साल की उम्र काट दी और माधव भी सपूत बेटे की तरह बाप ही के पद चिन्हों पर चल रहा था, बल्कि उसका नाम और भी उजागर कर रहा था <laughs> कि वो खुद तो कामचोर था, बेटा साथ में और ज़्यादा था। इस वक्त भी दोनों अलाव के सामने बैठकर आलू ही भून रहे थे। किस वक्त? जब उस माधव की पत्नी बुधिया जो है वो अंदर प्रसव पीड़ा से करा रही थी इस ठंड भरी रात में, तब भी ये दोनों बाप बेटे अलाव लगाकर और क्या कर रहे थे, आलू भून रहे थे, यानी खुद के खाने का इंतज़ाम कर रहे थे, जो कि किसी के खेत से ये खोद कर लाए थे। घीसू की स्त्री का तो बहुत दिन हुए देहांत हो गया। अब माँ तो मर गई थी माधव की, यानी घीसू की पत्नी तो कब की मर चुकी। माधव का ब्याह पिछले साल हुआ था। जब से यह औरत आई थी उसने इस खानदान में व्यवस्था की नींव डाली थी। पिसाई करके या घास छील कर वह सेर भर आटे का इंतजाम कर लेती थी और इन दोनों बेघरतों का दो जग भरती रहती थी। दो जग का मतलब इनका पेट भरती रहती थी, इनको भूखा नहीं रखती थी। जब से वह आई ये दोनों और भी आलसी और आराम तलब हो गए, बल्कि कुछ अकड़ने भी लगे। कोई कार्य करने को बुलाता तो निर्व्याज भाव से दुगनी मजदूरी मांगते, यानी इनको कोई लाज शर्म तो रही नहीं, और ज़्यादा कहते कि हम तो इतना लेंगे।
वहीं औरत आज प्रसव वेदना से मर रही थी और ये दोनों शायद इसी इंतज़ार में थे कि मर जाए तो आराम से हम सो जाए। घीसू ने आलू निकाल कर छिलते हुए कहा, जाकर देख तो क्या दशा है उसकी, चुड़ैल का फिसाद होगा और क्या। यहाँ तो ओझा भी एक रुपए माँगता है। देखना अब एक रुपए किसके माँगता और किसका भय है इनको। माधव को भय था, वह कोठरी में गया तो घीसू आलूओं का बड़ा भाग साफ कर देगा। अब वो माधव क्यों नहीं जा रहा था कोठरी में अपनी बीवी को देखने? उसको ये लगा कि मैं इधर कोठरी में बुधिया को देखने गया तो मेरा बाप जो है वो क्या करेगा, वो आलू खा जाएगा भुने हुए, है ना। पहले ही खाने के लाले पड़ रहे थे, अब अगर उसने ऐसा किया तो घीसू जो है वो आलू खा जाएगा। मुझे वहाँ जाते डर लगता है, बस ये कह दिया उसने, क्योंकि उसको डर तो किसका था, आलूओं का, कि कहीं आलू ख़त्म हो जाएँगे। पर उसने क्या कहा, मुझे उस कमरे में, उस कोठरी में जाते डर लगता है। डर किस बात का है, मैं तो यहाँ हूँ ही, तो तुम ही जाकर देखो ना। उसने कहा तुम ही जाकर देख लो, अपने पिता से कहा। मेरी औरत जब मरी थी तो मैं तीन दिन तक उसके पास से हिला तक नहीं था। कौन कह रहा है, घीसू कह रहा है, यानी माधव का पिता। और मुझसे लजाएगी कि नहीं, जिसका कभी मुँह नहीं देखा, आज उसका उड़ा हुआ बदन देखूँ, उसे तन की सुध भी तो न होगी, मुझे देख लेगी तो खुलकर हाथ पाँव भी न पटक सकेगी। सही कहा था, क्योंकि ये ससुर था उसका। मैं सोचता हूँ कोई बाल बच्चा हो गया तो क्या होगा, सौंठ गुड़ तो, तोल कुछ भी तो नहीं घर में। यानी वो सोच रहे हैं कि मर जाए तो अच्छा, क्योंकि अगर इसने कोई बच्चा बच्चा पैदा कर दिया तो फिर हम उसको क्या खिलाएंगे बच्चे को। और इसके लिए अभी तो जो बनती है दवाइयाँ, सौंठ गुड़ तेल की, जो भी जो खान पान बनता है वो कहाँ से लाएंगे। सब कुछ आ जाएगा भगवान दे तो। जो लोग अभी एक पैसा नहीं दे रहे थे वे ही कल बुला कर देंगे। मेरे नौ लड़के हुए, घर में कभी कुछ न था, मगर भगवान ने किसी तरह बेड़ा पार ही लगाया। अब आगे देखिए, जिस समाज में रात दिन मेहनत करने वालों की हालत उनकी हालत से बहुत कुछ अच्छी नहीं अच्छी नहीं न थी, और किसानों के मुकाबले में लोग, वे लोग जो किसानों की दुर्बलताओं से लाभ उठाना जानते थे, कहीं ज़्यादा संपन्न थे, वहाँ इस तरह की मनोवृत्ति का पैदा हो जाना कोई अचरज की बात नहीं थी। हम तो कहेंगे घीसू किसानों से कहीं ज़्यादा विचारवान था, जो किसानों के विचार शून्य समूह में शामिल होने के बदले बैठकबाजों के कुत्सित मंडली में जा मिला था। यानी कुछ नहीं है फिर भी इतना निश्चिंत कि हो जाएगा बच्चा बच्ची कुछ तो लोग खुद ही आकर दे जाएंगे, जबकि पहले लोगों के पास क्या थे, टोटे थे, लेकिन फिर भी उसके विचार देखो।
हाँ, उसमें यह शक्ति न थी कि बैठकबाजों के नियम और नीति का पालन करता। इसीलिए जहाँ उसकी मंडली के और गांव के सरगना और मुखिया बने हुए थे, उस पर सारा गांव उंगली उठाता था। फिर भी उसे यह तकसीन तो थी कि अगर वह फटेहाल है तो कम से कम उसे किसानों की सी जी तोड़ मेहनत तो नहीं करनी पड़ेगी। अब उसकी जो दशा थी ना, फटेहाल, कपड़े नहीं, ये नहीं, तो उसे यूँ था कि चलो मुझे किसानों की तरह मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, मेरी दशा को देख के लोग क्या करेंगे, मेरी सहायता कर देंगे। उसकी सरलता और निरीहता से दूसरे लोग बेजा फ़ायदा तो नहीं उठाते, यानी बिना वजह फ़ायदा नहीं उठाते। दोनों आलू निकाल निकाल कर जलते जलते खाने लगे। कल से कुछ नहीं खाया था, इतना सब्र न था कि उन्हें ठंडा हो जाने दे। कई बार दोनों की जबानें जल गई। छिल जाने पर आलू का बाहरी हिस्सा तो बहुत ज़्यादा गर्म नहीं मालूम होता, लेकिन दांतों के तले पड़ते ही अंदर का हिस्सा जबान, हलक और तालू को जला देता था। उस अंगारे को मुंह में रखने से ज़्यादा खैरियत इसमें थी कि वह अंदर पहुंच जाए, यानी सीधा ही निगल रहे थे, सीधा का सीधा। वह उसे ठंडा करने के लिए काफ़ी सामान थे, इसीलिए दोनों जल्द जल्द निगल जाते। हालांकि इस कोशिश में उनकी आंखों से आंसू निकल जाते। अब देखो, भूखा हो व्यक्ति तो क्या करे फिर। घीसू को उस वक्त ठाकुर की बारात याद आई, जिसमें 20 साल पहले वह गया था। पॉइंट लिख लीजिए कि ठाकुर की बारात में घीसू कितने साल पहले गया था? 20 साल पहले। ये ऐसे पूछेगी आरपीएससी आपसे प्रश्न, है ना। उस दावत में उसे जो तृप्ति मिली थी वह उसके जीवन में एक याद रखने लायक बात थी। आज भी उसकी याद ताज़ा थी। बोला, वह भोज नहीं भूलता, भोज नहीं भूलता। तब से फिर उस तरह का खाना और भरपेट नहीं मिला। लड़के वालों ने सबको भरपेट पूरियाँ खिलाई थी, सबको, छोटे बड़े सबने पूरियाँ खाई। असली घी की चटनी, रायता, तीन तरह के सूखे साग, एक रसेदार तरकारी, दही, मिठाई। अब क्या बताऊं कि इस भोज में क्या स्वाद मिला, कोई रोक टोक नहीं थी। जो चीज़ मांगो, जितना चाहो खाओ। लोगों ने ऐसा खाया, ऐसा खाया, किसी से पानी न पिया गया, मगर परोसने वाले की पत्तल में गरम गरम गोल गोल सुवासित कचौरियाँ डाल देते। मना करते हैं कि नहीं चाहिए, पत्तल पर हाथ रोके हुए हैं, मगर वे है कि दिए जाते हैं। और जब मुंह धो लिया तो पान इलायची भी मिली, मगर मुझे पान लेने की कहाँ सुध थी। खड़ा न हुआ जाता था, मतलब इतना खा लिया था कि मैं खड़ा ही नहीं हो पा रहा था। चटपट जाकर अपने कंबल पर लेट गया। ऐसा दिल दरियाव था वह ठाकुर, यानी उस ठाकुर की शादी में गया बीस साल पहले, घीसू बता रहा है, तब ऐसा खाना उसने खाया, उसके बाद नहीं खाया।
माधव ने इन पदार्थों का मन ही मन मजा लेते हुए कहा, अब हमें कोई ऐसा भोज नहीं खिलाता। अब कोई क्या खिलाएगा, वह जमाना दूसरा था, अब तो सबको किफ़ायत सूझती है, यानी सब अपने अपने हिसाब से अपने बजट में चलते हैं। शादी ब्याह में मत खर्च करो, क्रियाक्रम में मत खर्च करो, पूछो गरीबों का माल बटोर बटोर कर कहाँ रखोगे, बटोरने में कमी नहीं है, हाँ खर्च में किफ़ायत सूझती है। यानी लोग गरीबों का माल तो बटोर रहे हैं, उसमें तो किफ़ायत नहीं सूझ रही, लेकिन शादी ब्याह कर रहे हैं, क्रियाकर्म कर रहे हैं, तो वहाँ पर क्या कर रहे हैं, किफ़ायत से कर रहे हैं। कहना क्या चाह रहा है कि लोगों के शोषण में कोई किफ़ायत नहीं है, लेकिन खर्चे में किफ़ायत है। तुमने बीस एक पूरियाँ खाई होगी, बीस से ज़्यादा खाई थी, मैं पचास खा जाता, पचास से कम मैंने भी न खाई होगी। ये आंकड़ा लिख लेना आप, अक्सर ये आंकड़े पूछे जाते हैं। तू तो मेरा आधा भी नहीं है। आलू खाकर दोनों ने पानी पिया, वहीं अलाव के सामने अपनी धोतियाँ ओढ़कर पाँव पेट में डाले सो रहे, जैसे दो बड़े बड़े अजगर गेंडुलियाँ मार पड़े हो। अजगर होता ना, बिल्कुल गोल कुंडलियाँ मार कर जैसे सोता है वैसे। और बुधिया अभी तक कराह रही थी। और दोनों जने खाए पिए सो गए, और जो पत्नी थी माधव की वो अभी तक प्रसव पीड़ा के दर्द से करा रही थी। सवेरे माधव ने कोठरी में जाकर देखा तो उसकी स्त्री ठंडी हो गई थी और उसके मुख पर मक्खियाँ भिनक रही थी, पथराई हुई आंखें ऊपर टंगी हुई थी और सारी देह धूल से लथपथ हो रही थी और उसके पेट में बच्चा मर गया था। देखो मतलब क्या हालत हुई होगी उस औरत की। अगर आप इस कहानी को पूरा दिल से पढ़ रहे हैं तो आपका मन भी पसीज गया होगा कि दोनों आराम से खाए पिए सो गए और ब्याह और शादी की बात करते करते है ना, और इधर अब उसकी पत्नी जो है उसकी ये दशा कि वो बेचारी मर चुकी है और मरने के बाद उसके मुख पर जो है वो मक्खियाँ भिन भिना रही और उसका बच्चा पेट में मर चुका है। माधव भागा हुआ घीसू के पास आया, फिर दोनों जोर जोर से हाय हाय करने लगे, छाती पीटने लगे। अब ये तो दिखावा था उनको, तो वो तो चाह भी यही रहते ना कि मर जाए तो अच्छा रहे, इंतज़ार ही यही था उनको कि हम हाय हाय करेंगे, छाती पीटेंगे, फिर लोग इकट्ठे होंगे, फिर और कुछ नहीं तो इसके क्रियाक्रम करने के लिए तो पैसे देंगे ना हमको, और कुछ नहीं देंगे तो इतनी तो मानवता सबके अंदर होगी। और वो चाहते भी यही थे लोगों से। पड़ोस वालों ने यह रोना धोना सुना तो दौड़े हुए आए और पुरानी मर्यादा के अनुसार इनको, इन अभागों को समझाने लगे। जैसे कि भाई जो होना था जो हो गया, ईश्वर के आगे किसका जोर चलता है, मरना हमारे हाथ में नहीं है, ये सब परिपाटी है जो लोगों ने समझाई। मगर ज़्यादा रोने पीटने का अवसर न था, कफन और लकड़ी की फिक्र करनी थी। अब इन्होंने तो तमाशा क्यों, किस लिए किया था, इनको पैसे चाहिए थे उनसे, क्योंकि क्रियाक्रम करना था, है ना, इसीलिए। पर घर में तो पैसा इस तरह गायब था जैसे चील के घोंसले में मांस। ये लाइन आपको याद रखनी है।
परीक्षा में प्रश्न पूछा जाएगा कि घर में पैसा इस तरह गायब था जैसे कि, और फिर चार ऑप्शन दे दिए जाएंगे। तो हमने पढ़ा है चील के घोंसले में मांस, ये इसका सही आंसर है। बाप बेटे रोते हुए गांव के जमींदार के पास गए। वह इन दोनों की सूरत से भी नफरत करते थे। कौन? जमींदार साहब। कई बार इन्हें अपने हाथों पीट चुके थे चोरी करने के लिए और वादे पर काम पर न आने के लिए, क्योंकि इन दोनों ने कितनी बार चोरी भी की थी और इन्होंने जब जब भी कहा हम काम पर आएंगे, पर ये कभी गए नहीं थे, तो इसीलिए जमींदार ने क्या किया, इनकी पिटाई कर दी थी। अब देखिए आगे, अब देखिए क्या क्या नाटक करते हैं ये कफन के पैसों के लिए। पूछा, क्या है बे घिसुआ, रोता क्यों है? अब तो तू कहीं दिखाई भी नहीं देता, मालूम होता इस गांव में रहना नहीं चाहता। अब आपको ये लिख लेनी है लाइन, क्या है बे घिसुआ, रोता क्यों है, है ना। ये किसने कहा? जमींदार ने। ये पता होना चाहिए, आंसर भी लिख लेना, जमींदार। घीसू ने जमीन पर सिर रख कर आंखों में आंसू भरे हुए कहा, सरकार बड़ी विपत्ति में हूँ, माधव की घर वाली रात को गुजर गई, रात भर तड़पती रही सरकार, हम दोनों उसके सिराहने बैठे रहे। देखो कितना झूठ बोला। दवा दारू जो कुछ हो सका वो सब कुछ किया। किसके लिए कर रहे हैं ये? पैसों के लिए कर रहे हैं। मुदा वह हमें दगा दे गई, लेकिन फिर भी वह हमें क्या कर गई? धोखा दे गई, यानी मर गई। अब कोई एक रोटी देने वाला भी न रहा मालिक, तबाह हो गए, घर उजड़ गया, आपका गुलाम हूँ, अब आपके सिवा कौन, उसकी मिट्टी उठेगी, आपके सिवा किसके द्वार पर जाऊँ। यानी भाई आप ही मदद करोगे अब, क्योंकि अब कफन के पैसे, क्रियाक्रम के पैसा पैसे नहीं है। जमींदार साहब दयालु थे, आपको ये लिख लेना है। अगर आपसे पूछ लिया जाए परीक्षा में जमींदार साहब किस प्रकार किस स्वभाव के व्यक्ति थे, क्रोधी थे, दयालु थे, अक्खड़ थे, है ना, तो आपको पता होना चाहिए दयालु। मगर घीसू पर दया करना काले कंबल पर रंग चढ़ाना था, वो ये भी जानते थे इस बात को। जी मैं तो आया कह दे, चल दूर हो यहाँ से, यों तो बुलाने से भी नहीं आता, और आज जब गरज पड़ी है तो आकर खुशामद कर रहा है, हरामखोर कहीं का, बदमाश। लेकिन यह क्रोध या दंड का अवसर नहीं था, चाहते तो कह सकते थे वो ऐसा, पर अब उसके घर में मौत हो गई तो वह थे दयालु, इसीलिए वो ऐसा नहीं कह सके। जी में कुड़ते हुए दो रुपए निकाल कर उसके सामने फेंक दिए, मगर सांत्वना का एक शब्द भी जमींदार साहब ने मुंह से नहीं निकाला, उसकी तरफ देखा तक नहीं, ताका यानी देखना, जैसे सिर का बोझ उतारा हो। किसने? जमींदार ने। जब जमींदार साहब ने दो रुपए दिए तो गांव के बनिए महाजनों को इनकार का साहस कैसे होता। अब जब जमींदार ने दे दिए दो रुपए तो फिर गांव के जो महाजन थे, जो बनिए थे, वो कैसे मना करते उसे। घीसू जमींदार के नाम का ढिंडोरा भी पीटना खूब जानता था। अब वो जमींदार जमींदार से तो दो रुपए ले आया। अब क्या किया, वो वहाँ पर महाजन और बनियों के यहाँ जा जा के और जमींदार का ढिंडोरा पीट पीटना शुरू कर दिया कि देखो मुझे उसने भी दिया, अब तुम भी दो। <coughs> सॉरी। बुधिया के मरने का दुख नहीं था उसे उसे कुल मिला के मरने का इंतज़ार था कि ये मरे तो फिर लोगों से इसी के बहाने थोड़े समय के लिए क्या करूँ, पैसा ऐंठ लूँ, ताकि थोड़े दिन और हमारा क्या चल जाएगा, काम चल जाएगा। किसी ने दो आने दिए, किसी ने चार आने दिए। एक घंटे में घीसू के पास पाँच रुपए की अच्छी रकम हो गई। ये आप लिख लेना कि बुधिया के मरने के बाद घीसू ने जमींदार, महाजन और बनिया से कितने रुपए इकट्ठे कर लिए? पाँच रुपए। कहीं से अनाज मिला, कहीं से लकड़ी। दोपहर को घीसू और माधव बाजार से कफन लाने गए और इधर लोग बांस काटने लगे। गांव की नरम दिल स्त्रियां आ आकर लाश को देखती थी और उसकी बेकसी पर दो बूंद आंसू गिराकर चली जाती थी। कैसा बुरा रिवाज है कि जिसे जीते जी तन ढाकने को चिथड़ा भी न मिला, उसे मरने पर कफन चाहिए। कफन लाश के साथ जल ही तो जाता है, लेकिन फिर भी मरे हुए व्यक्ति को कपड़ा सब पहनाते हैं, लेकिन जिंदा व्यक्ति अगर नग्न भी हो तो कोई उसे कपड़ा लाकर नहीं देता। यही प्रेमचंद बताना चाहते हैं। और क्या रखा रहता है, यही पाँच रुपये पहले मिलते तो कुछ दवा दारू कर लेते। वे मरने के बाद सब पैसे दे रहे हैं, पर जिंदा थी जब नहीं दिया। दोनों एक दूसरे के मन की बात ताड़ रहे थे। बाजार में इधर उधर घूमते रहे, कभी इस वजह कभी इस बजाज की दुकान पर गए तो कभी उसकी दुकान पर। तरह तरह के कपड़े, रेशमी सूती देखे, मगर कुछ जचा नहीं। यहाँ तक कि शाम हो गई। मतलब दोनों को पता था कि हमें कुछ भी नहीं लेना है, क्योंकि इन पैसों से हमारे आने वाले थोड़े दिन क्या होंगे, चल जाएंगे। लेकिन अब समाज के सामने जो रुपए लिए थे, है ना, तो अब दिखावा तो करना ही पड़ेगा, बाकी पता दोनों को था। तब दोनों न जाने किस देवी प्रेरणा से एक मधुशाला के सामने जा पहुँचे। मधुशाला यानी शराब की दुकान के सामने। और जैसे किसी पूर्व निश्चित योजना से पूर्व निश्चित योजना से अंदर चले गए। वहाँ जरा देर तक दोनों असमंजस में खड़े रहे। फिर घीसू ने गद्दी के सामने जाकर कहा, साहू जी एक बोतल हमें भी देना, ये कर लो बात। पैसा किसके लिए जोड़ा था? बुधिया मर गई थी उसके कफन के लिए। पूरे दिन भर हो गया, कफन तो लिया नहीं, अब क्या मांगी उससे? दारू की बोतल। यानी उस पाँच रुपए से दोनों बाप बेटे क्या करने गए? शराब पीने गए। <clears throat> इसके बाद कुछ चिखोना आया, तली हुई मछलियाँ आई, दोनों बरामदे में बैठकर शांतिपूर्वक पीने लगे। उधर लाश पड़ी है घर में और इधर ये दोनों शराब पी रहे हैं। कई कुज्जियाँ ताबड़तोड़ पीने के बाद दोनों सरूर में आए। घीसू बोला, कफन लगाने से क्या मिलता है? आखिर जल ही तो जाता, कुछ बहू के साथ तो न जाता। अब घीसू ने बोला, पूरे शराब के नशे में था कि हम अगर कफन लाते इन पैसों का तो क्या मतलब रहता, हम उसको जलाते ये भी जल जाता, लेकिन इससे अच्छा तो हमारे पेट में शराब जा रही है, हमें कुछ खाने को मिल रहा है, तो ये काम बढ़िया किया हमने। माधव आसमान की तरफ देखकर बोला, मानो देवताओं को अपनी निष्पापता का साक्षी बना रहा हो। दुनिया का दस्तूर है, नहीं लोग बामनों को हज़ार रुपए क्यों दे देते, कौन देखता है परलोक में मिलता कि नहीं। ये लाइन लिख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, परीक्षा में आने लायक है। बड़े आदमियों के पास धन है, चाहे फूके, हमारे पास फूकने को क्या है, लेकिन लोगों को जवाब क्या दोगे, लोग पूछेंगे नहीं कफन कहाँ है। अब दोनों खा गए पी गए सब, पर अब क्या कह रहे हैं कि हाँ सब सही है, लेकिन अब हम लोगों से क्या कहेंगे। घीसू हंसा, अबे कह देंगे रुपए कमर से ही खिसक गए, बहुत ढूंढा मिले नहीं, लोगों को विश्वास तो ना आएगा, लेकिन फिर वही रुपए देंगे। अब क्या होगा, ये तो खा गए पी गए, अब हम कहेंगे कि भाई हमारे जो पैसे थे हमने यहाँ कमर में रखे थे और हम जब बाज़ार में घूम रहे थे तो पैसे गिर गए। अब क्या होगा, उसको वापस एक उम्मीद थी कि अब हम वापस फिर से हमें लोग पैसे देंगे कि नहीं नहीं इसका कफन लाना पड़ेगा, ये लो तुम और पैसे ले जाओ। अब उसकी बुद्धि वापस से वहीं दौड़ रही है। माधव भी हंसा, इस अनपेक्षित सौभाग्य पर बोला, बड़ी अच्छी थी बेचारी, मरी तो भी खूब खिला पिला कर। देखो आप कैसे मतलब लोग हैं इस दुनिया में। अभी बोतल से ज़्यादा उड़ गई। घीसू ने दो सेर पूरियाँ मंगाई, चटनी, अचार, कलेजियाँ। शराब खाने के सामने ही दुकान थी। माधव लपक कर दो पत्तलों में सारा सामान ले आया। पूरा डेढ़ रुपया और खर्च हो गया, सिर्फ थोड़े से पैसे बचे। दोनों इस वक्त शान से बैठे हुए पूड़ियाँ खा रहे। घर में लाश पड़ी, बीवी मरी पड़ी, बहू मरी पड़ी, और ये दोनों यहाँ पर आराम से खा रहे, जैसे जंगल में कोई शेर अपना शिकार उड़ा रहा हो। न जवाबदेही का खौफ था, न ही बदनामी की फिक्र। इन भावनाओं को उन्होंने बहुत पहले ही जीत लिया था। यानी लोग क्या कहेंगे इसका उनके ऊपर कोई असर नहीं था और वो एकदम से निकृष्ट बन चुके थे। घीसू दार्शनिक भाव से बोला, हमारी आत्मा प्रसन्न हो रही है तो क्या उसे पुण्य न होगा। अब वो क्या बोला कि हम यहाँ खुश है क्योंकि हमको खाने पीने को मिल रहा है, तो हमें खुश देखकर और बुधिया की आत्मा भी क्या होगी, प्रसन्न होगी। ये किसके लिए कहा है, लिख लीजिए इसे, बुधिया, बुधिया की आत्मा के लिए।
माधव ने श्रद्धा से सिर झुकाकर तस्दीक दी, ज़रूर से ज़रूर होगा। भगवान तुम अंतर्यामी हो, उसे बैकुंठ ले जाना। हम दोनों हृदय से आशीर्वाद दे रहे। आज जो भोजन मिला वह कभी उम्र भर नहीं मिला था। एक क्षण के बाद माधव के मन में एक शंका जागी। बोला, क्यों दादा, हम लोग भी तो एक न एक दिन वहाँ जाएँगे ही। घीसू ने इस भोले भाले सवाल का कुछ उत्तर नहीं दिया। वह परलोक की बातें सोचकर इस आनंद में बाधा नहीं डालना चाहता था। कहा, जो वहाँ हम लोगों से पूछे कि तुमने कफन क्यों नहीं दिया तो क्या कहेंगे? अब उसे चिंता हुई कि हम भी ऊपर जाएँगे, फिर वहाँ हमसे पूछेंगे कि तुमने इसे कफन क्यों नहीं दिया तो हम क्या कहेंगे? तो कहेंगे तुम्हारा सिर। पूछेगी तो ज़रूर, कौन पूछेगी? बुधिया। तू जानता है कि उसे कफन न मिलेगा, तू मुझे ऐसा गधा समझता है? साठ साल क्या दुनिया में घास खोदता हूँ, उसको कफन मिलेगा और इससे बहुत अच्छा मिलेगा। माधव को विश्वास न आया, बोला कौन देगा? रुपए तो तुमने चट कर दिए। वह तो मुझसे पूछेगी, उसकी मांग में सिंदूर तो मैंने ही डाला। ये शब्द लाइन किसकी है? माधव की। लिख लेना, ये लाइन माधव की है। घीसू गर्म होकर बोला, मैं कहता हूँ उसे कफन मिलेगा, तू मानता क्यों नहीं? कौन देगा, बताते क्यों नहीं? वही लोग देंगे जिन्होंने इस बार दिया है। हाँ, अब की बार, अब की रुपए हमारे हाथ नहीं आएँगे। यानी कफन देंगे उसको, पर अब की बार वो हमें पैसा नहीं देंगे, वो सीधा कफन ला के ही देंगे। ज्यों ज्यों अंधेरा बढ़ता था और सितारों की चमक तेज होती थी, मधुशाला की रौनक भी बढ़ती जाती थी। कोई गाता था, कोई डींग मारता था, कोई अपने संगी के गले लिपट जाता था, कोई अपने दोस्त के मुंह से कुल्हड़ लगाए देता था। वहाँ के वातावरण में सुरूर था, हवा में नशा। कितने तो यहाँ आकर एक चुल्लू में मस्त हो जाते। शराब से ज़्यादा वहाँ की हवा उन पर नशा करती थी। जीवन की बाधाएं खींच लेती थी और कुछ देर के लिए वे भूल भी जाते, वे जीते हैं या मरते, या न जीते हैं या न मरते हैं। <clears throat> और ये दोनों बाप बेटा अभी भी मज़े ले लेकर चुस्कियाँ ले रहे। सबकी निगाहें इनकी ओर जमी हुई थी। दोनों कितने भाग्य के बली बली हैं कि पूरी की पूरी बोतल इनके बीच में है। भर पेट खाकर माधव ने बची हुई पूरियों का पत्तल उठाकर एक भिखारी को दे दिया, जो खड़ा इनकी ओर भूखी आंखों से देख रहा था, और देने के गौरव, आनंद, उल्लास का उसने अपने जीवन में पहले बार अनुभव किया। यानी ये लिखा है पहली। हम खुद मांग कर खा रहे हैं, है ना, वो खुद, लेकिन पहली बार किसी को देने का उसने अनुभव किया।
घीसू ने कहा, ले जा खूब खा और आशीर्वाद दे, जिसकी कमाई है वह तो मर गई, पर तेरा आशीर्वाद उसे ज़रूर पहुंचेगा। रोए रोए से आशीर्वाद दे, बड़ी गाढ़ी कमाई के पैसे हैं, कितने नालायक हैं। वो मरी जिसकी कमाई के पैसे हैं ये, है ना, इसको भी मरने को भी कमाई मान रहे हैं। माधव ने फिर आसमान की तरफ देखकर कहा, वह वैकुंठ में जाएगी दादा, वह वैकुंठ की रानी बनेगी। घीसू खड़ा हो गया और जैसे उल्लास की लहरों में तैरता हुआ बोला, अब आपको ये लाइन लिखनी है यहाँ, वह वैकुंठ में जाएगी दादा, वैकुंठ की रानी बनेगी। किसने किससे कहा और किसके लिए कहा, आंसर भी साथ के साथ लिख लेना, ठीक है। घीसू खड़ा हो गया और जैसे उल्लास की लहरों में तैरता हुआ बोला, हाँ बेटा, वैकुंठ में जाएगी, किसी को सताया नहीं, किसी को दबाया नहीं, मरते मरते हमारी ज़िंदगी को की सबसे बड़ी लालसा पूरी कर गई। वह न वैकुंठ में, वह न वैकुंठ में जाएगी तो क्या ये मोटे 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 लोग जाएंगे, यानी वो नहीं जाएगी तो कौन जाएगा? जो गरीबों को दोनों हाथ लूटते, दोनों हाथों से लूटते हैं और अपने पाप को धोने के लिए गंगा में नहाते हैं, मंदिरों में जल चढ़ाते हैं। श्रद्धालुता का रंग तुरंत ही बदल गया। अस्थिरता नशे की खासियत है, दुख और निराशा का दौरा हुआ। माधव बोला, मगर दादा बेचारी ने जिंदगी में बड़ा दुख भोगा, कितना दुख झेल कर मरी। वह आंखों पर हाथ रखकर रोने लगा, चीखे मार मार कर। घीसू ने समझाया, क्यों रोता है बेटा, खुश हो कि वह माया जाल से मुक्त हो गई, जंजाल से छूट गई, बड़ी भाग्यवान थी जो इतनी जल्दी मोह माया के बंधन तोड़ दिए। कैसे कैसे लोग हैं इस दुनिया में। और दोनों खड़े होकर नाचने लगे, खड़े होकर गाने लगे। और ठगिनी क्यों नैना जमकावे ठगिनी, लिख लेना ये लाइन, ठगिनी क्यों नैना जमकावे ठगिनी, ये किस कहानी से लिया गया है? तो कफन कहानी से। और दोनों खड़े होकर ये वाला गीत गाने लगे, कौन? माधव और घीसू। पियक्कड़ों की आंखें इनकी ओर लगी हुई थी और ये दोनों अपने दिल में मस्त गाते जाते थे। फिर दोनों नाचने लगे, उछले भी, कूदे भी, गिरे भी, मटके भी, भाव भी बनाए, अभिनव भी किए और आखिर नशे में मदमस्त होकर वहीं पर गिर पड़े। ये है प्रेमचंद की कफन कहानी। ठीक है, ये प्रेमचंद की कफन कहानी पूरी हुई। और दो कहानियाँ हम पढ़ चुके हैं, एक पुरस्कार हो चुकी है, एक कफन हो चुकी है। अब हमारी अगली कहानी हम पढ़ेंगे, यही सच है, जो कि मन्नू भंडारे की है, वो भी बहुत अच्छी कहानी है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कोई भी कन्फ्यूज़न, कोई भी डाउट रह गया है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। कहानी कैसी लगी और कहानी को जिस तरीके से हमने पढ़ा, क्या आपको कुछ समझ आया, प्रश्नों की प्रकृति समझ आई नहीं आई, जो भी आपके डाउट्स हैं, जो भी आपके प्रश्न हैं, कमेंट सेक्शन में आप मुझे ज़रूर लिख के बताएं, क्योंकि मैं हर स्टूडेंट का कमेंट्स पढ़ती हूँ।
अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। राधे राधे, हरे कृष्णा।